हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग बेटा, कैसे हो आप लोग? आज बिल्कुल नए चैप्टर के साथ, नई एनर्जी के साथ, नए जोश के साथ आए हैं हम वापस आप लोगों के लिए। चैप्टर का नाम है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, EMI, शॉर्ट में ईएमआई, उल्टा पढ़ेंगे आईएमई। तो इस चैप्टर में मैं सबसे पहले तो आपको पढ़ाऊंगा Magnetic flux, लेकिन उससे पहले मैं आपको पढ़ाऊंगा एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है एरिया वेक्टर। यस, पहले ये पढ़ाऊंगा एरिया वेक्टर क्या चीज है, तो जरा सुनो। एरिया वेक्टर के बारे में बताया जाता है कि मान लो आपके पास कोई भी एक सरफेस है, डीएस, डीएस लिख देता हूं, डीएस का मतलब होता है छोटा सा सरफेस। मान लो आपके पास कोई भी एक छोटा सा सरफेस है जिसका छोटा सा एरिया है, DS is the small elemental area, छोटे से सरफेस का छोटा सा एरिया। और इस सरफेस पे अगर मैं कोई नॉर्मल डाल दूं, और वो भी कैसा नॉर्मल, नॉर्मल भी दो तरीके के होते हैं, एक नॉर्मल वो होता है जो अंदर जाता है और एक नॉर्मल वो होता है जो बाहर जाता है। तो अगर मैं कोई नॉर्मल डाल दूं जो बाहर की तरफ जा रहा हो, आउटसाइड जा रहा हो, बाहर की तरफ जा रहा हो, उस नॉर्मल को हम कहते हैं एरिया वेक्टर। तो area vector basically area वेरिया नहीं है, एरिया को तो मैं सिर्फ डीएस लिख के छोड़ूंगा, बट उसके ऊपर एरो लगा दूंगा, डीएस लिखकर एरो लगा दिया तो वो एरिया वेक्टर बन गया। एरिया वेक्टर का मतलब होता है एक परपेंडिकुलर लाइन जो खींची जाती है किसके ऊपर, सरफेस के ऊपर, किस डायरेक्शन में, आउटवर्ड डायरेक्शन। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि सरफेस के ऊपर दो तरह से परपेंडिकुलर ड्रॉ किया जाता है, एक परपेंडिकुलर अंदर जाता है, एक परपेंडिकुलर बाहर आता है। तो जो बाहर की तरफ जाए उसे कहते हैं एरिया वेक्टर। जैसे ये हाथ का सरफेस है, इसका एरिया वेक्टर इधर जाएगा, मैं हाथ को ऐसे कर दूं, इसका एरिया वेक्टर इधर जाएगा, इस सरफेस का एरिया वेक्टर उधर जाएगा। मैं ग्राउंड पे खड़ा हूं, इस सरफेस नीचे जो जमीन है उसका सरफेस, उसका एरिया वेक्टर ऊपर जाएगा, छत का, छत का सरफेस है फ्लोर ऊपर वाले का, तो उसका एरिया वेक्टर नीचे आएगा। एरिया वेक्टर हमेशा सरफेस पे खींचा हुआ परपेंडिकुलर होता है जो आउटवर्ड डायरेक्शन में होता है, बाहर की तरफ होता है। और एरिया को तो हम डीएस से इंडिकेट करेंगे, बट एरिया वेक्टर को डीएस के ऊपर एरो लिख देंगे, याद रखना। अब ये था एरिया वेक्टर, ठीक है, आप समझ में आ गया आपको एरिया वेक्टर। अब एरिया वेक्टर जब समझ में आ गया है तो अब मैं आपको एक टॉपिक कराने जा रहा हूं बेटा। इस टॉपिक का नाम है, ध्यान से देखना, Magnetic flux. क्या नाम है? Magnetic flux. तो कहा यह जाता है कि मान लो कहीं पर मैग्नेटिक फील्ड है, ऑब्वियस सी बात है मैग्नेटिक फील्ड होगी, मैग्नेटिक फील्ड तो होती है जहां पे मैग्नेटिज्म होता है। तो जहां पे मैग्नेटिक फील्ड होती है वहां पे मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होते हैं।
जहाँ पे इलेक्ट्रिक फ़ील्ड होती है, वहाँ पे इलेक्ट्रिक फ़ील्ड लाइंस होते हैं। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि अगर मान लो कहीं पर मैग्नेटिक फ़ील्ड है तो वहाँ पे मैग्नेटिक फ़ील्ड लाइंस हैं। और जब मैग्नेटिक फ़ील्ड लाइंस होंगे, जब मैग्नेटिक फ़ील्ड लाइंस होंगे बेटा तो वहाँ पे कितने मैग्नेटिक फ़ील्ड लाइंस होंगे? वो भी तो पता करना ज़रूरी है। तो वो बताता है मैग्नेटिक फ्लक्स। तो मैग्नेटिक फ्लक्स क्या बताता है? Number of magnetic field lines. क्या बताता है? Number of magnetic field lines. कैसे, कैसा नंबर? आइदर एंटरिंग और leaving the surface normally. Magnetic field lines क्या करते हैं? या तो सरफेस में एंटर करते हैं या सरफेस से बाहर जाते हैं, दो ही काम करते हैं और वो नॉर्मली आते जाते हैं। तो कितने ये लाइंस हैं जो आ रहे हैं या जा रहे हैं, जो भी हो रहा है या एंटर कर रहे हैं या लीव कर रहे हैं सरफेस से, वो कितने फ़ील्ड लाइंस होंगे? दो, चार सौ, हज़ार लाख, वो बताता है मैग्नेटिक फ्लक्स। तो magnetic flux is very important topic. Magnetic flux always define number of magnetic field lines. कितने नंबर हैं इसके मैग्नेटिक फ़ील्ड लाइंस के, जो क्या कर रहे हैं, या तो एंटर कर रहे हैं सरफेस के या सरफेस से बाहर जा रहे हैं, either entering the surface और leaving the surface. That number of magnetic field lines given by what? Magnetic flux. और ये लाइंस नॉर्मली आते जाते हैं, याद रखना, नॉर्मली एंटर करेंगे या नॉर्मली बाहर जाएँगे। अब बोलोगे सर अगर कहीं पर मैग्नेटिक फ़ील्ड लाइंस है तो वहाँ पर एक मैग्नेटिक फ़ील्ड इंटेंसिटी भी होती है, आपने पढ़ा था पिछले चैप्टर में, हम बी से इंडिकेट करते हैं। मैग्नेटिक फ़ील्ड की इंटेंसिटी होती है, स्ट्रेंथ होती है, इसकी अपनी डायरेक्शन होती है। तो मान लो मैग्नेटिक फ़ील्ड इंटेंसिटी इस डायरेक्शन में है, ध्यान से देखना, और ये मान लो कि ये कितने एंगल पे है, थीटा एंगल पे। जब यहाँ पे मैग्नेटिक फ़ील्ड लाइंस होंगे तो वहाँ पे इंटेंसिटी होगी, इंटेंसिटी होगी तो उसकी डायरेक्शन होगी, और डायरेक्शन होगा तो एक एंगल भी बनाएगा, किसके साथ, सरफेस के नॉर्मल के साथ, वही एरिया वेक्टर के साथ। तो मान लो वो कितने एंगल पे है, थीटा एंगल पे। तो थीटा एंगल का रोल यहाँ बहुत बड़ा है। थीटा क्या हो गया, समझने वाली बात है। थीटा हो गया बेटा एंगल किसके बीच, बिटवीन, किसके बीच, मैग्नेटिक फ़ील्ड इंटेंसिटी के बीच एंड एरिया वेक्टर के बीच। जब जब मैं एरिया वेक्टर बोलूं समझ जाना मैं सरफेस के नॉर्मल की बात कर रहा हूं, जो बाहर की तरफ़ है, याद रखना। तो जब ये इतनी चीजें पता चल जाती हैं तो याद रखिएगा बेटा, फ्लक्स निकालने का फॉर्मूला है, अगर छोटे से फ्लक्स का, छोटे से एरिया का फ्लक्स लोगे तो डी फाई लिखोगे, फाई में डी लगा दोगे, छोटा सा फ्लक्स। फॉर्मूला होता है, एक तो फ़ील्ड इंटेंसिटी वहाँ पर, दूसरी चीज वहाँ का सरफेस एरिया कितना है जहाँ पे लाइंस आ रही हैं जा रही हैं, जिसके लिए आप लाइंस काउंट कर रहे हो, और into cos theta, into cos theta, into cos theta. Theta is very important.
थीटा किसके साथ एंगल होता है? सरफेस के नॉर्मल जो बाहर की तरफ होता है, एरिया वेक्टर और मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी की डायरेक्शन के बीच। और अगर मैं छोटे से एरिया नहीं, मैं पूरे बड़े सरफेस के एरिया के लिए बात कर रहा हूं, कंप्लीट सरफेस एरिया के लिए, पूरे बड़े सरफेस एरिया के लिए तो कुछ नहीं होगा, बी भी होगा, पर डीएस हटकर टोटल एरिया आ जाएगा, बी ए कॉस थीटा आ जाएगा। छोटे से सरफेस में छोटा सा फ्लक्स, बड़े से सरफेस में बड़ा सा फ्लक्स, एरिया बस चेंज हो जाएगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला था Magnetic flux निकालने का। इस फॉर्मूले में थीटा का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं बार बार रिपीट कर रहा हूं। थीटा जो एंगल होता है वो सरफेस के साथ नहीं होता, सरफेस के नॉर्मल के साथ होता है और मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी की डायरेक्शन के साथ होता है बेटा, सरफेस के साथ नहीं होता, सरफेस के नॉर्मल के साथ होता है। वो भी कैसा नॉर्मल? जो बाहर की तरफ आता हो, बाहर की तरफ। अब मैं जरा इसकी मैं यूनिट बता देता हूं Magnetic flux की यूनिट का, तो बहुत सिंपल है, देखो कैसे बताएंगे। इसकी यूनिट बताने जा रहे हैं। मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी की यूनिट जानते हो टेस्ला होती है, और एरिया का यूनिट होता है metre square, tesla metre square, tesla metre square. Cos theta तो नंबर में आता है ये सब, इसके तो कोई यूनिट्स होते नहीं है। लोग शॉर्ट में इसे वेबर भी कहते हैं, डब्ल्यू बी वेबर। यानी वेबर का मतलब हो गया, अगर वेबर का मतलब हो गया वही टेस्ला मीटर स्क्वायर, तो यहां से टेस्ला को क्या बोल सकते हैं हम? वेबर पर मीटर स्क्वायर। तो ये भी पेपर में पूछा गया है पहले कि मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी की यूनिट तो टेस्ला जानते ही हैं, वेबर पर मीटर स्क्वायर भी यूनिट होती है किसकी? मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी की। इसमें वेबर क्या है? फ्लक्स की यूनिट है, वेबर मतलब फ्लक्स की यूनिट। तो ये Magnetic flux का फॉर्मूला याद रखना। अब यहां पर ध्यान से मेरी बात को समझना है बेटा आप देखिए। अब जैसे मान लो मैं एक छोटा सा एग्जांपल कराऊं, एग्जाम्पल क्या है जरा सुनो आप ध्यान से। एग्जाम्पल ये है कि एक स्क्वायर सरफेस है, वो बेटा एक्स वाई प्लेन में है, मतलब ऐसा है स्क्वायर, साइड की लेंथ दे रखी है 0.1 मीटर, तो इसका मतलब एरिया क्या हो गया इसका? A square 0.1 square 0.01 metre square, और ये एक्स वाई प्लेन में है। और वहां पर मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी जो है वो दिखा हुआ है ten the power minus three tesla और के कैप। के कैप का मतलब समझ गए कि वो जेड एक्सिस में।
ओके, वो किधर है? जेड एक्सिस यानी के कैप। तो बोला क्या है बेटा, ध्यान से सुनिएगा, बोला ये है कि आप Magnetic flux पता कीजिए, what will be the magnetic flux in that given surface area, मतलब इस सरफेस पे नॉर्मली कितने लाइंस आ रहे हैं और जा रहे हैं, ये पता करके बताइए। तो बोलोगे सर it's very simple, सबसे पहले तो आप बताओ सर कि surface area X Y plane में है, वो तो सरफेस है ना सर, तो नॉर्मल टू सरफेस किधर होगा? सरफेस एरिया तो एक्स वाई प्लेन में है, नो डाउट, बिल्कुल सही बात है। तो सरफेस एरिया आपका एक्स वाई प्लेन में है ना सर, तो surface area X Y plane में है, लेकिन सरफेस का नॉर्मल किधर जाएगा? तो अगर ये एक्स वाई प्लेन में है तो normal to surface Z axis में जाएगा, बिल्कुल जेड एक्सिस में जाएगा। और मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी किधर है, आप गौर से देखो सर, वो भी जेड एक्सिस में है, तो ये भी जेड में, ये भी जेड में, यानी सरफेस का नॉर्मल भी जेड में और मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी भी जेड में, तो इनके बीच एंगल कितना हो गया सर? जीरो डिग्री हो गया। फ्लक्स का फॉर्मूला क्या हो जाएगा सर? बोलोगे बहुत सिंपल है, B A cos zero, cos zero one हो गया, फ्लक्स आ गया बी इंटू ए। अब बी की वैल्यू आपको पता ही है कितनी है, ten to the power minus three, और एरिया कितना है जीरो पॉइंट जीरो वन। सॉल्व करोगे फ्लक्स आ जाएगा ten the power minus five weber. मेरे कहने का मतलब है सरफेस जिस प्लेन में होता है पहले उसका नॉर्मल डालेंगे, अब नॉर्मल जो होगा जिधर जाएगा उसको देखेंगे मैग्नेटिक फील्ड के साथ। नॉर्मल अगर जेड में गया और मैग्नेटिक फील्ड भी जेड में है तो ऑब्वियसली बात है जीरो डिग्री आ गया। अब मान लो, ध्यान से सुनने वाली बात है, अब मैं अगर ये बोलता ये जो आप देख रहे हो ये अगर जेड वाई प्लेन में होता, वाई जेड प्लेन में होता, तो अगर ये वाई जेड प्लेन में होता तो सोचने वाली बात है इसका जो नॉर्मल जाता वो किधर जाता, एक्स एक्सिस में जाता, ऑब्वियसली बात है एक्स एक्सिस में जाएगा। अब ये एक्स में है और मैग्नेटिक फील्ड अब जेड में है, तो जेड में ही है, तो अब थीटा कितना हो जाता, जीरो थोड़ी होता, अब तो थीटा आपका 90 डिग्री हो जाता। नॉर्मल जिधर जाएगा उसके साथ फील्ड तो 90 डिग्री है, तो कॉस 90 पे लेते फ्लक्स, कॉस 90 पे लेते फ्लक्स, यहाँ पे क्या आता बेटा 90 डिग्री आ जाता कॉस 90, और कॉस 90 मतलब जीरो, यहाँ पे फ्लक्स क्या हो जाता जीरो, कोई आंसर नहीं आता जीरो। तो मैं जो कहना चाह रहा हूं वो समझे या नहीं समझे, फ्लक्स में हमेशा एंगल किसके साथ लेते हैं, सरफेस के नॉर्मल के साथ। सरफेस अगर जेड वाई प्लेन में है तो नॉर्मल एक्स में जाएगा, सरफेस एक्स जेड प्लेन में है नॉर्मल वाई में जाएगा, उस नॉर्मल का जिधर मैग्नेटिक फील्ड गिवन है उधर डायरेक्शन एंगल देखकर फ्लक्स डाल देंगे। अब जरा सुनो ध्यान से, अब एक कॉन्सेप्ट, कभी फ्लक्स जीरो भी आएगा, कभी फ्लक्स पॉजिटिव भी आएगा, कभी फ्लक्स निगेटिव भी आएगा। सोचने वाली बात, फ्लक्स के दोनों कहानी होती है। कभी फ्लक्स पॉजिटिव भी मिलेगा, कभी फ्लक्स निगेटिव भी मिलेगा, कभी फ्लक्स जीरो भी मिलेगा। सबका प्रैक्टिकल मीनिंग समझाता हूं कि फ्लक्स पॉजिटिव हुआ तो क्या हुआ, फ्लक्स निगेटिव हुआ तो क्या हुआ, सबका मीनिंग समझो। अगर फ्लक्स पॉजिटिव हुआ तो इसका मतलब ये हुआ आपने ये वो लाइंस पता किए हैं जो नंबर ऑफ लाइंस वो हैं जो leaving the surface, leaving the surface, जो क्या कर रहे हैं, सरफेस को लीव कर रहे हैं, निकल रहे हैं सरफेस से। कैसे, वो तो आपको पता ही है नॉर्मली। तो अगर, अगर क्या सीखा आपने, अगर आपका क्या है बेटा, अगर आपका, अगर आपका फ्लक्स पॉजिटिव आया, मन समझना आपने ये वो लाइन काउंट किए हैं, ये वो लाइन है जो आपने देखे हैं जो सरफेस से नॉर्मली बाहर आ रहा है। और अगर मान लो किसी सवाल में हमने सॉल्व किया और किसी भी सवाल में सॉल्व करने पे पता चला, क्या पता चल गया बेटा, अगर ये पता चल गया कि ये जो है फ्लक्स जो है वो निगेटिव आ गया, तो वहां परेशान नहीं होना है। वहां पे ये समझाओगे कि इसका मतलब ये हुआ कि सर ये वो नंबर ऑफ लाइंस हैं जो सरफेस में एंटर कर रहे हैं, एंटरिंग द सरफेस नॉर्मली, जो सरफेस में नॉर्मली एंटर कर रहे हैं। आप समझो मेरी बात। तो सरफेस अगर, अगर फ्लक्स पॉजिटिव आया तो इसका मतलब ये वो नंबर ऑफ लाइंस हैं जो सरफेस को लीव कर रहे हैं, छोड़ रहे हैं, बाहर जा रहे हैं नॉर्मली। और अगर कहीं फ्लक्स निगेटिव आया तो इसका मतलब ये वो नंबर ऑफ फील्ड लाइंस हैं जो सरफेस में एंटर कर रहे हैं, अंदर की तरफ जा रहे हैं। समझो आप अच्छे से। और थर्ड है कि अगर आपको लगा देखने में कि फ्लक्स जीरो आ गया, आया था ना आंसर जीरो, तो फ्लक्स जीरो का क्या मतलब हुआ कि वहां पे ये थोड़ी समझ जाओगे कि सर फ्लक्स जीरो हो गया तो इसका मतलब ये हो गया सर कि नंबर ऑफ फील्ड लाइंस है ही नहीं, इसका ये मतलब थोड़ी हो गया कि नंबर ऑफ फील्ड लाइंस ही नहीं है, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस नहीं है, सर फ्लक्स जीरो हो गया। नहीं नहीं, इसका मतलब ये नहीं होता। इसका मतलब ये होता है, याद रखना कि जितने number of field lines entering, जितना एंटर कर रहे हैं, is equal to number of field lines leaving, yes, leaving the what? Surface.
तो तीनों केस समझ लो कि अगर कहीं पर आपको लगा फ्लक्स पॉजिटिव आया तो समझ जाना इसका मतलब ये हुआ कि ये जो फ्लक्स है, ये जो नंबर ऑफ फील्ड लाइंस हैं, ये वो हैं जो सरफेस को छोड़कर बाहर जा रहे हैं, दे आर लीविंग सरफेस को छोड़, they are leaving the surface normally. और अगर फ्लक्स नेगेटिव आया तो इसका मतलब ये वो फील्ड लाइंस हैं आपने गिने हैं, काउंट किए हैं, जो सरफेस पे नॉर्मली एंटर कर रहा है। और अगर फ्लक्स जीरो आ गया बेटा, तो फ्लक्स जीरो का ये मतलब हो गया कि मतलब जितने number of magnetic field lines enter किए हैं उतने ही number of magnetic field lines बाहर आ गए, यानी कि फ्लक्स जीरो। फ्लक्स जीरो का ये कभी मतलब नहीं होता कि फील्ड लाइंस हैं ही नहीं, ऐसा कोई मतलब नहीं होता। फील्ड लाइंस हैं, पर जितने आ रहे हैं फील्ड लाइंस एंटर कर रहे हैं सरफेस में, उतने ही नॉर्मली बाहर चले जा रहे हैं। ये होता है फ्लक्स का मतलब। इसी पे बेस्ड है, इसी पे बेस्ड है ये चैप्टर जिसको हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन कहते हैं, इसी पे बेस्ड है। आप ध्यान से समझो, और आपने फ्लक्स नहीं पढ़ा तो आप समझो आप पढ़ा ही नहीं आपने कुछ नहीं। तो flux is very important topic, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अब जब आपने बेटा फ्लक्स पढ़ लिया है तो फ्लक्स पढ़ने के बाद अब हम शुरू करने जा रहे हैं, ध्यान से देखना, very important topic electromagnetic induction. इसमें सबसे पहले जो टॉपिक का नाम है Faraday's law. अभी Faraday's law क्या आपको पता है, फैराडे बहुत बड़े साइंटिस्ट थे, इन्होंने बहुत जगह एक्सपेरिमेंट किया, उन्हें इन्होंने यहाँ पर भी कुछ एक्सपेरिमेंट करके ये बड़ा सा कॉन्सेप्ट दिया पूरी दुनिया को। क्या कॉन्सेप्ट था इनका, क्या एक्सपेरिमेंट था, पहले आपको समझना है। इनके एक्सपेरिमेंट में इन्होंने पहले एक कॉइल लिया, ये क्या है coil, this is what a coil. और इस कॉइल में इन्होंने यहाँ पर एक ना अमीटर लगा दिया, ए, ए फॉर अमीटर। अमीटर क्या करता है, मेजर, करंट मेजर करता है और कुछ नहीं मेजर करता। और उन्होंने क्या किया, इस कॉइल के पास एक मैग्नेट लेकर आए, एक पोल नॉर्थ एक पोल साउथ, इसे मूव करा, पास ले गए दूर ले गए, पास ले गए दूर ले गए, पास ले गए दूर ले गए, पास ले गए दूर ले गए। ये काम किया उन्होंने, मैग्नेट को मूव कराना शुरू किया। कभी मैग्नेट को पास लाते थे, कभी मैग्नेट को दूर ले जाते थे, कभी मैग्नेट को पास लाते थे, कभी मैग्नेट को दूर ले जाते थे, ऐसे ऐसे मोशन कराया। उन्होंने अचानक फील किया ऐसा करने से इसमें डिफ्लेक्शन आ गया, इसका कांटा इसका ऐसे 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 हिलने लगा। बोले अरे ये तो हिलने लगा, इसका मतलब जरूर करंट आ गया। अरे इसमें करंट आ गया भाई, इसमें करंट आ गया भाई, जादू मैजिक। बिना बैटरी, करंट के लिए तो बैटरी चाहिए, बैटरी से करंट निकलता है, अरे ये तो करंट आ गया, अपने आप करंट आ गया, कोई सोर्स नहीं है, कोई बैटरी नहीं है, इसमें करंट कैसे आ गया। और जैसे ही वो मैग्नेट को रोक देते थे, मैग्नेट मूव करना बंद कर देता था, करंट जाना खत्म, अमीटर हो गया, फिर करंट हो गया खत्म।
या फिर मैग्नेट को रोक के, ऐसा नहीं है मैग्नेट को मूव कराएँ, हम ऐसे भी कर सकते हैं बेटा, क्या हम ऐसे भी कर सकते हैं, देखो ध्यान से, ये मैग्नेट को यहाँ पे मैग्नेट को रोक दिया, अब कॉइल को मूव कराया, ऐसे भी कॉइल भी आ सकता है जा सकता है, दोनों केस में करंट बनता था। मतलब दोनों में से कोई भी मूव करता हो, या ये या ये, इवन दोनों भी चला दे तब भी यही कहानी। मतलब इनके बीच में रिलेटिव मोशन होना चाहिए, कोई एक चले या दोनों चले, इनके बीच का जो डिस्टेंस है ना वो बढ़ते घटते रहना चाहिए, ऐसा कुछ था कॉन्सेप्ट। और जब मैग्नेट चलना रुक जाता था या कॉइल चलना रुक जाता था, इनके बीच का जो रिलेटिव मोशन है जब वो खत्म हो जाता था, जब वो फिनिश हो जाता था, तो यहाँ करंट की रीडिंग भी बंद हो जाती थी। एक्सपेरिमेंट पहले समझो क्या क्यों हुआ, यह बात की बात है। सबसे पहले कॉइल लिया, कॉइल के साथ एक अमीटर लगाया, सामने एक बार मैग्नेट लिया, मैग्नेट को मूव कराया, पास ले गए दूर ले गए, पास ले गए दूर ले गए। मैग्नेट जब तक मूव करता था इसमें करंट बनता था, अमीटर की एक रीडिंग आती थी। मैग्नेट का मूव करना बंद, अमीटर की रीडिंग खत्म। मैग्नेट चलता था रीडिंग आती थी, मैग्नेट रुक जाता था रीडिंग खत्म हो जाती थी। मैग्नेट को रोककर कॉइल को चलाओ तब भी यही कहानी होती थी। यानी जब तक इनके बीच रिलेटिव मोशन होता था, एक दूसरे के रिस्पेक्ट में मूवमेंट होता था, तब तक तो करंट बनता था। और जब, जब रुक जाता था कहानी, जब, जब ये मोशन खत्म, इनके बीच का रिलेटिव मोशन खत्म, कोई मूव नहीं कर रहा है, सब अपनी जगह पे बैठे हुए हैं, करंट भी नहीं बनता था। ये ऑब्जर्वेशन लिया उन्होंने, ये किया। फिर उन्होंने एक और चीज ऑब्जर्वेशन लिया। पहला ऑब्जर्वेशन तो समझ में आ गया। पहला क्या ऑब्जर्वेशन था इनके एक्सपेरिमेंट का बेटा? पहला ऑब्जर्वेशन ये था कि when there is, ये क्या है, what is this, these are observation. When there is what, relative motion का मतलब दोनों चले या एक चले, कुछ भी। रिलेटिव मोशन बिटवीन किसके बीच, मैग्नेट एंड कॉइल, then एक करंट आता था, एक वोल्टेज आता था, जो भी कहो, ईएमएफ कहो और करंट कहो, ये बनता था, प्रोड्यूस होता था। और अगर मोशन रुक जाता था, and when relative motion stop, खत्म, then no EMF no current.
जब तक रिलेटिव मोशन होता था तब तक ईएमएफ और करंट बनता था, रिलेटिव मोशन खत्म, करंट खत्म। ये ऑब्जर्वेशन है, क्यों हुआ वो बाद में बताऊँगा। फिर क्या उन्होंने ऑब्जर्वेशन लिया, मान लो मैग्नेट अभी पास आ रहा है तो करंट बन रहा है, दूर जाएगा तब भी करंट बनेगा, मोशन तो हो ही रहा है। लेकिन एक कहानी थी कि मान लो ये इसको अप्रोच कर रहा है तो मान लो करंट क्लॉकवाइज फ्लो कर रहा है। करंट की दो डायरेक्शन होती है ना, अगर लूप है तो लूप में तो दो डायरेक्शन होती है, या क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज। तो उन्होंने ये भी ऑब्जर्व किया, क्या ऑब्जर्व किया सुनो ध्यान से, कि मान लो अगर मैग्नेट अप्रोच कर रहा है, पास आ रहा है, तो करंट क्लॉकवाइज है, तो वही मैग्नेट जब दूर जाने लगता था तो करंट एंटी क्लॉकवाइज हो जाता था। ये भी ऑब्जर्व किया। क्या ऑब्जर्व किया उन्होंने? When direction of motion of magnet reverse, then direction of current also reverse. Yes, ये चीज उन्होंने ऑब्जर्व किया। क्या ऑब्जर्व किया कि मान लो मैग्नेट अप्रोच कर रहा है, पास आ रहा है, तो मान लो यहाँ करंट क्लॉकवाइज फ्लो कर रहा है इस लूप में, और जब मैग्नेट दूर जाने लगा, मोशन तो होना ही है, लेकिन अब अप्रोच में अगर क्लॉकवाइज है तो दूर जाता था, ये जब ऐसे से ऐसे अपना मोशन कर लेता था, जब मैग्नेट की डायरेक्शन ऑफ मोशन उधर हो जाती थी, रिवर्स हो जाती थी, तो यहाँ करंट भी रिवर्स हो जाता था। ये दो मेन ऑब्जर्वेशन लिए किन्होंने, फैराडे ने अपने एक्सपेरिमेंट से, और उन्होंने कहा कि इस कहानी को, और इन्होंने इसमें जो करंट बना, इस करंट का नाम रखा इंड्यूस्ड करंट। कौन सा करंट? इंड्यूस्ड करंट, क्योंकि ये किसी सोर्स से नहीं बना है, ये मैग्नेट के चलने से बना है। मैग्नेट चलता था तो बनता था करंट, मैग्नेट रुक जाता था तो करंट भी खत्म हो जाता था, यानी कि मैग्नेट के इफेक्ट से बन रहा है। इस करंट का रिलेशन मैग्नेट से है। मेरे, मेरा इफेक्ट अगर तुम लोगों पे जाओ तो आप क्या कहोगे कि मैं ना सर से इंड्यूस्ड हो गया हूँ, सर से इफेक्टेड हूँ। आपका इफेक्ट मुझ पे आए तो मैं बोलूँगा मैं आपसे इंड्यूस्ड हूँ। तो इस करंट के नाम के आगे इंड्यूस्ड करंट लग गया, क्योंकि ये किसी सोर्स से नहीं आया है, ये मैग्नेटिज्म से आया है, इसके मोशन से आया है, इसके मूवमेंट से आया है, इस पे डिपेंड है इसलिए आया है, तो इस करंट को इंड्यूस्ड करंट कहा गया। और इस वोल्टेज को जो ई है इसे इंड्यूस्ड ईएमएफ कहा गया। इंड्यूस्ड नाम क्या आगे इंड्यूस्ड।
और इस फिनोमेना को ईएमआई कहा गया, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। कैसे? Electro, electro, E for electro, electro का मतलब करंट का आना, वोल्टेज का आना। कैसे? अपने आप थोड़ी, कोई सोर्स थोड़ी है, करंट बैटरी से थोड़ी आ रहा है। कैसे? मैग्नेटिक इंडक्शन से, मैग्नेटिक इफेक्ट से, मैग्नेट के मूवमेंट से। इसलिए इस चैप्टर का नाम पड़ गया इलेक्ट्रो मैग्नेटिक इंडक्शन। सबसे पहले ये पूरी कहानी जो आप बोर्ड पे देख रहे हो बेटा, ये सबसे पहले फैराडे ने बताई। फैराडे, सबसे पहले ये कहानी फैराडे ने बताई। मैं हट जाता हूं थोड़ी देर ताकि स्क्रीनशॉट चाहो तो ले सकते हो, इसलिए मैं हट जाता हूं। मैंने कहा ये सारी कहानी सबसे पहले इस दुनिया को फैराडे ने बताई, हमने आपने नहीं, फैराडे ने कि ऐसी भी कोई चीज होती है, बिना सोर्स के भी करंट बन सकता है अगर कोई रिलेटिव मोशन कर दे। हम तो मैग्नेट को मूव करा रहे हैं, इवन मैग्नेट को रोककर कॉइल को भी पास ले जाए, दूर ले जाए, तब भी यह होगा। इसे कहते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। अब कहा गया कि जब ये पता चल गया, जब ये दो ऑब्जर्वेशन साइंटिस्ट ने ले लिए, तो अब इन दोनों ऑब्जर्वेशन को देखते हुए इन्होंने एक लॉ दिया, इन्होंने फैराडे ने। अब क्या किया, फैराडे ने एक बहुत इंपॉर्टेंट लॉ दिया। ध्यान से देखना है बेटा, इस ऑब्जर्वेशन को देखते हुए फैराडे ने एक लॉ दिया, जो मैं लॉ आपको बता दूं, पहले इसको हटा दूं बेटा, तो हटा देता हूं, फिर आपको लॉ बताऊं, ठीक है। जगह भी तो बनानी जरूरी है, है कि नहीं? समझ में तो आ ही गया है आपको। अब देखो फैराडे ने फिर क्या लॉ दिया, वो आप ध्यान से समझो। फैराडे ने लॉ क्या दिया, द पॉइंट इज क्लियर, देखना। फैराडे ने बेटा तीन मेन लॉ, सॉरी दो मेन लॉ दिए। फर्स्ट लॉ क्या दिया जरा सुनो। उन्होंने बताया कि आखिर ऐसा क्या हो रहा है कि मैग्नेट के पास आने से या दूर जाने से ऐसी क्या चीज है जिसमें करंट आ रहा है, इसमें अपने आप वोल्टेज आ रहा है, इंडक्शन हो रहा है, इंड्यूस करंट आ रहा है, इंड्यूस वोल्टेज आ रहा है, आखिर ऐसी क्या बात है, आखिर ऐसा इसमें क्या हो गया, आसमान टूट पड़ा, क्या जमीन फट गई, क्या हो गया जो करंट बनने लगा। तो उन्होंने समझाया, हुआ ये, सुनो, सोचो जरा, मैं आपसे जो बात बोलता हूं, सबसे पहले बताओ जब ये मैग्नेट पास आएगा तो आखिर यहाँ पे ऐसा आसपास क्या होगा जो कुछ चेंज क्या होगा। अगर मैग्नेट पास आएगा तो सोचो यहाँ पे क्या चेंज होगा। तो कहा यह गया जब मैग्नेट पास आएगा तो इसके आसपास जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन है वो बढ़ने लगेंगी, इंक्रीज होने लगेंगी। मेरे पास मैग्नेट आए तो मेरे ऊपर मैग्नेटिज्म का इफेक्ट बढ़ेगा, और जब मैग्नेट दूर जाएगा तो अपने मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को लेते हुए चला जाएगा।
पास आएगा तो अपनी फील्ड लाइंस को लेते हुए आएगा। तो उन्होंने समझ गए, अच्छा रीजन ये है कि मैग्नेट के मूवमेंट से हो क्या रहा है कि जो when, when वही number of magnetic field lines को शॉर्ट में क्या कहते हैं, Magnetic flux. समझ गए, when magnetic flux around loop या कॉइल जो भी बोलो changes, then electromagnetic induction take place. समझ, समझा दिया उन्होंने। अच्छा देखो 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 भाइयों, दुनिया वाले सुन लो, हुआ ये कि जब मैग्नेट पास आएगा तो इसके आसपास फ्लक्स बढ़ेगा, फील्ड लाइंस बढ़ेंगे नंबर्स, ये दूर जाएगा तो इसके आसपास नंबर ऑफ फील्ड लाइंस कम होंगे। तो उन्होंने समझाया हुआ ये दुनिया वालों कि जब मैग्नेटिक मैग्नेट आता जाता है तो इसके आसपास जो Magnetic flux है, नंबर ऑफ फील्ड लाइंस हैं, वो लगातार चेंज होते हैं, बढ़ते हैं फिर घटते हैं, फिर बढ़ते हैं फिर घटते हैं। यही मेन वजह है ईएमआई का, यही मेन वजह है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, यही मेन वजह है इंड्यूस करंट आने का, यही मेन वजह है इसमें इंड्यूस वोल्टेज आने का। फिर उन्होंने क्या बताया सेकंड पॉइंट, कि अब पहले, पहले लॉ में तो उन्होंने रीजन बता दिया, अब क्या बताया उन्होंने, पहले तो वोल्टेज आता है, आपको पता है पहले मुर्गी या पहले अंडा वाली कहानी, तो यहाँ भी सुनो, पहले वोल्टेज क्रिएट होता है तब करंट आता है, पहले वोल्टेज क्रिएट होगा तब करंट आएगा। तो उन्होंने कहा कि जो इंड्यूस ईएमएफ डेवलप होगा, इंड्यूस ईएमएफ, उन्होंने कहा ये जो इसकी जो वैल्यू होगी, पहले तो बताया कि आखिर इंड्यूस वोल्टेज या इंड्यूस करंट आएगा क्यों, पहले लॉ में ये बताया आएगा क्यों, क्योंकि जो Magnetic flux है कॉइल के आसपास वो बढ़ेगा घटेगा बढ़ेगा घटेगा बढ़ेगा घटेगा बढ़ेगा घटेगा, इस कारण। फिर उन्होंने क्या बताया कि अब जो इंड्यूस ईएमएफ आ जाएगा, अब जो इंड्यूस ईएमएफ डेवलप हो जाएगा उसकी वैल्यू कैसे निकालेंगे, तो उन्होंने कहा वो वैल्यू जो होगी इंड्यूस ईएमएफ की वो होगी इसके बराबर rate of change of flux. Yes, फिर उन्होंने बताया कि जो इंड्यूस ईएमएफ आएगा क्यों आएगा, ये बताया फ्लक्स के चेंज होने से आएगा। फिर उन्होंने बताया कि अब जो इंड्यूस ईएमएफ आएगा फ्लक्स के चेंज होने से जो आएगा उस इंड्यूस ईएमएफ की वैल्यू क्या होगी, तो उन्होंने बताया वो वैल्यू होगी जो भी फ्लक्स में जो चेंज हो रहा है, चेंज इन फ्लक्स, उसका रेट यानी divided by change in time, ये बताया। तो फर्स्ट लॉ में उन्होंने रीजन बताया कि आखिर इसमें इंडक्शन हुआ क्यों, इसमें इंड्यूस वोल्टेज आया क्यों, इसमें इंड्यूस करंट बना क्यों। तो रीजन बताया इसके आसपास जो Magnetic flux हैं, जो नंबर ऑफ फील्ड लाइंस हैं वो चेंज हो रहे हैं। और सेकंड में क्या बताया उन्होंने कि वो जो इंड्यूस ईएमएफ डेवलप होगा उसकी वैल्यू क्या होगी। उन्होंने बताया उसकी वैल्यू जो होगी, जो भी rate of change of flux होगा, जिस रेट से फ्लक्स चेंज होगा उसी के बराबर इंड्यूस ईएमएफ।
तूने कहा भैया इंड्यूस करंट कैसे निकालेंगे, तो उसके लिए आपको क्या चाहिए, एक कॉइल है तो उसका एक रेजिस्टेंस होगा, यहाँ पे आर लेना पड़ेगा। आर क्या है, मान लो आर को मान लो रेजिस्टेंस ऑफ कॉइल। तूने कहा फिर ठीक है भैया आई आ गया तो आई, ई आ गया तो आई भी निकाल दो, ई बाई आर, खत्म, डिवाइड कर दो बस। एक बार इंड्यूस ईएमएफ आ गया तो करंट के लिए रेजिस्टेंस से डिवाइड कर दो, याद रखना है। फिर यह भी पूछ सकता है कि भैया एक बार इंड्यूस करंट आ गया तो उस करंट से कितना पावर जनरेट होगा, इलेक्ट्रिक पावर। अरे यार पावर हमने पढ़ाया था ना थर्ड चैप्टर में, करंट में आई से बनता है पावर, आई स्क्वायर आर, या इंड्यूस पावर चाहिए तो ई स्क्वायर बाई आर। ये भी पूछ सकता है, ध्यान रखना कि induce EMF, induce current, induce current, induce power, वो करंट से क्या पावर डेवलप हुआ, क्या इलेक्ट्रिक पावर कंज्यूम हुआ, सब निकाल सकते हैं। तो ये बात सबसे पहले फैराडे ने बताई, फैराडे ने एक्सपेरिमेंट किया, ऑब्जर्वेशन लिया, उनके बेस में दो लॉ भी बना दिया। अब यहाँ पर क्या है, जब ये फैराडे की कहानी हो गई खत्म, जब फैराडे ने अपनी बात को ओवर कर दी, तो इसके बाद फिर अभी कहाँ चैन मिलता है किसी साइंटिस्ट को। साइंटिस्ट ने तो जीना हराम कर दिया हम लोगों का यार, साइंटिस्ट नहीं होते तो फिजिक्स नहीं होती, हाँ कितना मौज लेते जिंदगी में हम लोग, है कि नहीं। अब क्या हुआ कि जब ये साइंटिस्ट गए नहीं थे कि एक साइंटिस्ट और टपक गए, का नाम है Lenz's लॉ। लीजिए एक नए साइंटिस्ट आ गए, पीछा ही नहीं छोड़ रहे हैं। फैराडे के बाद तुरंत टपक गए लेंज इसी टॉपिक में। लेंज ने क्या किया सुनो, लेंज ने कहा सब बातें फैराडे की सच है, एकदम हंड्रेड परसेंट सत्य है, ट्रूथ है, सच्चाई है। बस उन्होंने कहा कि एक काम करो, जो, जो फैराडे ने बताया था ना इंड्यूस ईएमएफ का फॉर्मूला, उसके आगे बस माइनस लगा दो, बस इंड्यूस ईएमएफ के फॉर्मूले में माइनस लगा दिया और इतने बड़े साइंटिस्ट बन गए। बोले कि सर ये तो हम भी घर में बैठे बैठे बन सकते थे, माइनस प्लस लगाना कौन सी बड़ी बात है, हम भी साइंटिस्ट बन जाते हैं, हमारा भी नाम हो जाता। पर सिर्फ माइनस लगाने से थोड़ी हो जाता है, रीजन बताना पड़ता है। तो लेंज ने क्या बताया, क्या समझ के माइनस लगाया, सुनो। लेंज ने क्या बात बताई, लेंज ने बताया बेटा कि ये जो इंड्यूस ईएमएफ डेवलप होगा, इंड्यूस ईएमएफ डेवलप किसकी वजह से, आपको अच्छे से पता है, due to flux change. And then ये क्यों डेवलप होगा, फ्लक्स चेंज होने की वजह से, और डेवलप होने के बाद it will oppose.
the change of flux. It will oppose what? The change of flux. मेरे कहने का मतलब ये है कि ये डेवलप होगा किससे? फ्लक्स के चेंज से। ये डेवलप किससे होगा बेटा बताइए? फ्लक्स के चेंज से डेवलप होगा और ये अपोज भी करेगा किसका? फ्लक्स के चेंज। मतलब नहीं समझे आप, माइनस इसलिए तो लगाया मैंने कि ये डेवलप होगा किससे? फ्लक्स के चेंज से। ये आया है क्यों? इंड्यूस्ड ईएमएफ आया है क्यों? फ्लक्स के चेंज से, तभी तो डेवलप हुआ। और इतना बड़ा गद्दार है ये कि उसी चेंज को खत्म भी करेगा, उसी का अपोज भी करेगा। यानी क्या है? Induced EMF develop due to the flux change obviously, and then it will oppose the change. Oppose the what? Change of what? Minus sign ये बता। यानी जैसे यहाँ पे क्या है, ये फ्लक्स चेंज क्यों हो रहा है, ये क्यों फ्लक्स चेंज हो रहा है, आखिर क्या वजह है फ्लक्स के चेंज होने का? मैग्नेट का मूवमेंट। तो ये फ्लक्स चेंज होने से जो करंट आएगा, जो वोल्टेज आएगा, तो क्या होगा? जब इसमें करंट आएगा कॉइल में तो ये भी एक मैग्नेट बन जाएगा। मैंने पढ़ाया था ना, इलेक्ट्रोमैग्नेट लूप अपने आप में मैग्नेटिक डायपोल होता है। अब ये बन, ये अपने मैग्नेटिज्म से इस मैग्नेट का अपोज करेगा, रोकने की कोशिश करेगा, कुछ नहीं चाहेगा इंड्यूस करंट जो मैग्नेटिज्म प्रोड्यूस करेगा, क्योंकि जब करंट आ जाता है तो वहाँ पर भी मैग्नेटिक फील्ड बन जाती है। तो एक तो मैग्नेटिक फील्ड इसकी थी जो बढ़ रही थी, घट रही थी, अब जब करंट आ जाएगा तो यहाँ पर भी मैग्नेटिक फील्ड बनेगी। ये करंट जो इंड्यूस करंट है अपने इंड्यूस मैग्नेटिक फील्ड से अब हर हाल में फ्लक्स के चेंज होने का जो रीजन है, इसका मूवमेंट उसको फिनिश करेगा, उसको रोकेगा, इसके मैग्नेटिक इफेक्ट को, इसका मैग्नेटिक इफेक्ट करंट आने के बाद ये भी तो मैग्नेटिज्म शो करेगा, इसका अपोज करेगा। याद रखना, ये बताया था किन्होंने, लेंज ने, कि लेंज ने बताया कि अब जब एक बार इंडक्शन हो जाएगा, एक बार इंड्यूस ईएमएफ डेवलप हो जाएगा, एक बार यहाँ इंड्यूस करंट आ जाएगा, तो ये करंट भी तो आपको पढ़ाया नहीं था मैंने चैप्टर 4 में कि करंट भी अपने चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड बनाता है, तो वो करंट अपने मैग्नेटिक फील्ड से, अपने मैग्नेटिक इफेक्ट से इस मैग्नेट के मोशन का अपोज करेगा। अब नहीं चाहेगा कि ये मूवमेंट हो, क्योंकि ये इंड्यूस करंट या इंड्यूस ईएमएफ जिस रीजन से फ्लक्स चेंज हो रहा है उसका अपोज करेगा। और यहाँ रीजन क्या है, मैग्नेट का मोशन, फ्लक्स चेंज होने का, इसको रोकने की कोशिश करेगा। ये है लेंज लॉ, माइनस लग गया है बस। तो ये आज की क्लास में बेटा मैंने flux, Faraday's law, experiment, Lenz law बहुत अच्छे से पढ़ा है। अब अगली क्लास में जब हम मिलेंगे तो पूरी एक लेक्चर बनाऊँगा एप्लीकेशन ऑफ लेंज लॉ। एक लेक्चर में बहुत बड़ी वीडियो हो जाएगी। तो अगली वीडियो जो आप मैं बनाऊँगा आप लोगों के लिए, उसमें एप्लीकेशन ऑफ लेंज लॉ होगा, वो वीडियो जरूर देखना, और अच्छी लगे तो जरूर बेटा लाइक करना वीडियो को, और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लो, फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई पैसे नहीं लगते हैं सब्सक्राइब करने के। और वीडियोस बहुत सारी अपलोड होंगी, NEET/JEE की भी होंगी, एमसीक्यू की भी होंगी, बहुत सारी वीडियोस होंगी, पूरा सिलेबस मिलेगा आपको यूट्यूब पे, राइट। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बेटा, तब तक अच्छे से पढ़िए, खुश रहिए, एंजॉय कीजिए, टेक केयर, बाय।